एक नल ए, देखिएगा, एक टंकी को 40 मिनट में भर सकता है और नल बी 60 मिनट में खाली कर सकता है। यदि एक ही समय पर दोनों नलों को खोल दिया जाए तो टंकी को भरने में लगने वाला समय कितना होगा? आसान क्वेश्चन है, आंसर दीजिए। हाँ, मेथड वन पहले देख लीजिए। ए कितने 40 मिनट में क्या कर सकता है, भर सकता है, प्लस कर सकता है। बी 60 मिनट में खाली कर सकता है, ये बी माइनस करने वाला है, कितने 60, 40 और 60 का एलसीएम क्या होगा 120। तो देखिएगा 40 चालीस तिहाई 120, यानी 3 लीटर, ध्यान दीजिएगा, प्रति मिनट भरेगा, ये प्लस करेगा तो 40 मिनट में पूरी टैंक भरेगा। ये खाली करने वाला है तो 60 दुना के 120, 120 को 60 से भाग करेंगे तो 2, ये 2 लीटर प्रति मिनट खाली करेगा तो 60 मिनट में पूरी टैंक खाली करेगा। अगर दोनों एक साथ चले तो ये plus three minus two, result क्या आएगा बताइए? ये 3 लीटर भरेगा, ये 2 लीटर खाली करेगा तो रिजल्ट आएगा प्लस वन, यानी कि एक मिनट में एक ही लीटर भरेगा और 120 लीटर की टंकी है तो एक मिनट में एक, तो पूरी टंकी भरने में क्या 120 मिनट। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ये मेथड पहला है, बेसिक तरीका। एक और तरीका हम आप लोगों को बताए हैं, बताएँ। चलिए, हाँ 120 मिनट आ गया है, बहुत अच्छे। चलिए तो दूसरा एक और मेथड बताए। अच्छा दूसरा मेथड बताए। हाँ देखिए मेथड टू, मेथड टू देखिएगा, ये तो क्लियर है आप सभी को, ये क्लियर है। मेथड टू देखिए, मेथड टू में जब एक भरने का काम करे, क्या भरने का काम करे, और दूसरा खाली करने का काम करे, और बोले दोनों उस टैंक को कितने मिनट में भरेंगे या कितने घंटे में भरेंगे, उसके लिए क्या फॉर्मूला होता है पता है आप सबको? देखिए एक एक्स है एक वाई है, तो होता है एक्स वाई बटा का एक्स डिफरेंस, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, एक्स डिफरेंस वाई, ये फॉर्मूला होता है। मतलब एक्स और वाई का गुना करना है, 40 गुने 60, और 40 और 60 का अंतर क्या होगा? अगर दोनों भरने वाले होते मिलके कितने में भरते तो एक्स प्लस वाई होता है। तो बताएं इसका आंसर, 40 और 60 का, 60 में से 40 घटाएंगे 20, 20 दुना के 40, 60 दुना के 120, 120 मिनट आंसर आएगा। 120 मिनट में क्या होगा? हाँ क्या होगा, टंकी भरेगा।